देखिए फ्रेंड्स, ये खूबसूरत सा बहुत प्रिटी सा वर्क मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ और इसी तरह के वर्क जो डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल्स हैं, डिफरेंट डिफरेंट techniques हैं, different different kind of fabrics हैं, मैं लाती रहूँगी।
Hello friends, welcome back to my channel Art Factory PD. Friends, आज जो मैं आप सभी के लिए पेंटिंग लेकर आई हूँ ये है अमेरिकन क्रेप के फैब्रिक पर। देखिए इतनी वैरायटी कहीं और मिलेंगी क्या? इतने अलग-अलग तरह के कपड़ों पर मैं आपको पेंटिंग सिखा रही हूँ, तो आपका भी तो थोड़ा सा थोड़ा सा जो है हेल्प मिल सकती है ना, देंगे ना हेल्प? तो चलिए हम ये बातें तो बाद में करेंगे, चलती रहती हैं। सो, अब मैं बताती हूँ अमेरिकन क्रेप के फैब्रिक पर मैं पेंट कर रही हूँ। Kurti है, Kurti का पैनल है और जो वर्क है वो नेक तक जाता है और ये कुछ डिफरेंट वर्क है फ्रेंड, ध्यान से देखिएगा, बहुत ज़्यादा प्रिटी है और बहुत ज़्यादा इजी है। इजी सिर्फ उनके लिए है जो ध्यान से video देखेंगे, उनके लिए नहीं जो स्किप करके देखेंगे, क्योंकि टेक्निक में तो इजी हार्ड होते होने से ना कोई रोक नहीं सकता। सो, चलिए बातें हम video के बीच में भी करते रहेंगे। हम video देखते हैं, बहुत ध्यान से देखिएगा, बहुत अलग-अलग चीज़ें हैं, बारीकियां हैं इसमें थोड़ी सी। सो video पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए फ्रेंड्स, अपनी YouTube family Art Factory PD को बहुत बड़ा कीजिए, क्योंकि यही मुझे आपके सपोर्ट की ज़रूरत है, यही सपोर्ट मुझे आपसे चाहिए। मैं वैरायटीज़, मैं डिफरेंट techniques ऐसे ही आप सभी के लिए लाती रहूँगी। बस इतना साथ दे दीजिए कि इस फैमिली को बड़ा कर दीजिए और video को देखते रहिए, पूरी video में बने रहिएगा। चलिए बढ़ते हैं हमारी video की तरफ। तो देखिए हल्का सा मैंने ड्रॉ करने की शुरुआत की थी, लेकिन फ्रेंड्स फिर मुझे जो है ना ड्राइंग करने में इतना मज़ा नहीं आता जितना पेंट करने में आता है। कलर को पतला किया है, लेकिन यहाँ देखिएगा ज़्यादा पतला कलर होने से क्या होता है, बुरा भी कुछ हुआ है और अच्छा भी बहुत कुछ हुआ है। सो ये जो है रिज़ल्ट और डिफ्रेंशिएशन है, ये सब आप देखिए। अब देखिए इसमें से किस तरह से जो हमारा कलर है वो जो है ना बाहर की तरफ आ रहा है, जितनी हमारी पेटल है।
बस यही एक रीज़न है, यही एक चीज़ है जो मैं आपको समझाना चाहती हूँ। इतने दिनों से मैं बोल रही हूँ कि मेन चीज़ है कलर की कंसिस्टेंसी, और वो आपको तभी समझ में आएगी जब आप करेंगे। और ऐसे जब हम करते हैं ना फ्रेंड्स, तो हम देख लेते हैं, हम सोचते हैं हमें समझ में आ गया कितना पतला कलर है, कितना जो है वो थिक कलर है। सो ये चीज़ें देखने से समझ नहीं आएगी फ्रेंड्स। कीजिए, मेरे साथ साथ बनाइए, मैं आपकी पूरी हेल्प करूँगी। जहाँ भी दिक्कत हो मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछिए। और मेन चीज़ ये है कि फ़ेसबुक पर या इंस्टा पर मुझसे जुड़कर जो क्रिएशन आप बना रहे हैं या बनाई है आपने मेरे वीडियो से देखकर, आप उसकी फ़ोटोज़ मुझे सेंड कीजिए। मैं यूट्यूब पर भी शेयर करूँगी, मैं फेसबुक और जो इंस्टा है वहाँ पर भी आपकी क्रिएशन को शेयर करूँगी कि मुझसे सीख के किसी ने कुछ बनाया है। सिर्फ वीडियो बनाने से बात नहीं बनती फ्रेंड्स, ये भी अगर हम ध्यान रखें कि हमसे किसने क्या कितना अच्छा सीखा है और किसने क्या कितना बुरा सीखा है, जो है ना, इन चीज़ों पर भी फोकस करना बहुत ज़रूरी होता है। अब मुझे बताइएगा आप में से कितने लोग मेरी इस बात से सहमत हैं। खैर, जो कलर कंसिस्टेंसी है अब आपने देख ली, वो स्टार्टिंग में पतला कलर था, तो ये crape fabric है, American crape fabric है फ्रेंड्स, तो उसकी वजह से इस पर हल्का सा स्प्रेड आउट हो गया। लेकिन नो वरीज़, जब यहाँ पर प्रीति ढिंडोरिया है आप सभी के साथ, Art Factory PD चैनल है, तो ये छोटी-छोटी दिक्कतें आपको आगे बढ़ने से रोक नहीं पाएंगी। तो इसको भी हम कवर अप करेंगे, किस तरह से करेंगे अब ये देखिएगा। देखिए बाकी की जो तीन पैटल्स हैं ना हमारी, ये जो पैटल्स हैं हमारी कलर को थोड़ा थिक करने के बाद है, मतलब मैंने उसमें थोड़ा सा कलर और ऐड किया है और थोड़ा सा फ़ैन चला दिया जिससे उसकी कंसिस्टेंसी नॉर्मल होगी। लेकिन येलो कलर अभी भी मेरा स्प्रेड हो रहा है, लेकिन आपको समझ में आया ये येलो कलर नहीं है, ये क्रोम येलो में मैंने सैप ग्रीन कलर को ऐड किया है, तब वो मेहंदी जैसा शेड बना है और वही कलर है। और हल्का सा ना स्प्रेडिंग मैं इसमें चाहती भी थी, क्योंकि मैं इसमें कोई बैकग्राउंड नहीं दे सकती थी और ना ही ये बैकग्राउंड मुझे देना था। कस्टमर का जो है ये सूट है, पूरा सूट बनेगा, ये सूट भी बनेगा, dupatta भी बनेगा, लेकिन एक ही वीडियो में अगर मैं दोनों चीज़ें लेकर आती ना तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जानी थी। इसीलिए मैं आपको आज kurti का डिज़ाइन दिखा रही हूँ और दुपट्टे का जो पैटर्न होगा वो फिर किसी वीडियो में मैं आपको शो करूँगी। और पूरे जो सूट और dupatta है पूरा उसका व्यू आप देखेंगे दुपट्टे वाली वीडियो में। सो देखिए इस तरह से हमें शेडिंग देनी है और जो येलो कलर आपका फैल रहा है ना उसमें भी आप थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं या फिर आप थोड़ा सा उसको फ़ैन के नीचे रख दीजिए बिल्कुल नॉर्मल कंसिस्टेंसी होने तक। मैं तो जो पेंटिंग करती हूँ उसमें फ़ैन ऑफ करके करती हूँ। अब गर्मी लगे या कुछ लगे, क्रिएशन के साथ कोई खिलवाड़ नहीं, क्रिएशन के साथ कोई समझौता नहीं, वो बेस्ट बननी चाहिए। इसीलिए मैं फ़ैन ऑफ करके वर्क करती हूँ। और जो है ये जब तक वर्क मेरा चलता रहता है फ़ैन ऑफ ही रहता है, सो मेरा कलर की कंसिस्टेंसी ज़्यादा चेंज नहीं होती। अब यहाँ पर मुझे जब दिक्कत आई, मेरा कलर थोड़ा पतला हुआ तो मैंने फ़ैन चला लिया तो कलर नॉर्मल कंसिस्टेंसी पर आ गया धीरे धीरे। अब देखिए एक सेकेंड फ्लावर और मैं आपको बता रही हूँ, यहाँ कोई ड्राइंग नहीं है, जस्ट सिंपली पैटल्स हैं। वही जो मैंने क्रोम येलो कलर में सैप ग्रीन ऐड किया था ना, तो मतलब सैप ग्रीन बहुत कम और क्रोम येलो ज़्यादा कलर, इस तरह से मैंने ये कलर की शेड बनाई थी जो मैं पैटल्स में भी दे रही हूँ और जो मैंने लीव्स में भी दिया है। बस फ़र्क इतना है कि लीव्स में जो आउटलाइन पोर्शन है ना वो मैं डार्क ग्रीन यानी कि सैप ग्रीन कलर से दे रही हूँ। अब देखिए फ्लावर्स मेरे सारे रेडी हैं। अब मैं ले रही हूँ डार्क ब्राउन कलर और इसकी सिक्स नंबर शेड। अब कैसे लग रहे हैं आपको ये फ्लावर्स, आप सीरियसली मुझे बताइएगा ज़रूर, कितने खूबसूरत हैं। अब दुपट्टे में क्या बनेगा ये तो खैर आप इंतज़ार ही कीजिए। और देखिए बड़ी ब्रश के साथ ही मैं ये स्टेम बना रही हूँ। और फ्रेंड्स बारीक ब्रश से मत बनाइएगा, बिल्कुल अनइवन बनेगी, अच्छी नहीं लगेगी। मैंने भी बीच में ट्राई की है यहाँ पर, लेकिन जब मोटी ब्रश से बना रहे हैं ना तो हमें स्टेम थोड़ी मोटी मोटी यहाँ पर चाहिए और बिल्कुल भी स्ट्रेट मत बनाइएगा। यही एक जो हमारा तरीका है ना इसमें वर्क करने का, वो यही है कि हमें थोड़ा सा जो है ना उसको अलग करना है हमारे रूटीन वर्क से, तभी वो खूबसूरत लगेगा। अब देखिए ये जो है मेरा ब्राउन कलर है, मैंने डार्क ब्राउन कलर लिया है, थोड़ा सा थिक ये भी था तो मैंने इसको थोड़ा सा पतला इसको भी किया है, क्योंकि स्टेम थोड़ी मोटी रखनी थी, थोड़ा सा नेचुरल इफेक्ट भी आना चाहिए आसपास से जहाँ से स्प्रेडिंग हो रही है। और देखिए फ्लावर का सेंटर पोलन पार्ट कुछ अलग है इस बार, और मैंने इस तरह से चंद्र बिंदु के आकार में मैं जो है ये स्ट्रोक्स दे रही हूँ। और आप देख रहे हैं स्ट्रोक्स बिल्कुल भी पास-पास नहीं है, सब के सब दूर-दूर हैं और दिखाई दे रहे हैं अलग-अलग स्ट्रोक्स, क्योंकि इसमें हमें फिर हाईलाइट देनी है और हाईलाइट किस तरह से देंगे ये आप देखेंगे। और ये फोल्डिंग इफ़ेक्ट तो मुझे बहुत पसंद है फ्रेंड्स, आप में से किस किस को फोल्डिंग इफ़ेक्ट पसंद है वीडियो में जो फ्लावर्स होते हैं उनके उन पर तो ज़रूर से ज़रूर बताइएगा। देखिए अब डायरेक्ट क्रोम येलो कलर है, इसके मैंने कुछ कुछ डॉट्स यहाँ दिए हैं और मैं यहाँ पर ना वाइट डॉट्स भी दूंगी फ्रेंड्स, मे बी हो सकता है आपको वीडियो में देखने को मिले या ना मिले। और अब देखिए ये छोटे छोटे से बर्ड्स और छोटे छोटे से फ्लावर मैं बना रही हूँ। तो अब ये जो बने हुए आपको दिख रहे हैं ना छोटे से भुट्टे के आकार के, बिल्कुल ऐसे ही ये जो चीज़ें हैं ये हमारी हाईलाइटेड होती हैं और ये हाईलाइटेड जो पोर्शंस हैं ये हमें और भी ज़्यादा ना अपना जो आर्ट है उसको निखारने में, उसको ब्यूटीफुल बनाने में हेल्प करता है। तो देखिए ब्राउन कलर से ही मैं इसकी आउटलाइन दे रही हूँ, बिल्कुल भी मैंने इसमें ब्लैक कलर यूज़ नहीं किया है। बहुत सोबर लुक है और ये जिसके लिए मैंने बनाया है वो भी बहुत स्पेशल है और बहुत जो स्पेशल मेरी क्लाइंट है उनको इस तरह का सोबर वर्क बहुत पसंद आता है और उन्हीं की चॉइस पर मैं कुछ अलग ट्राई करने की इस बार कोशिश कर रही हूँ। तो देखिए ये तो है एक पार्ट हमारे जो वीडियो का, अभी जो सेकंड पार्ट तो दुपट्टे का आएगा और ये पूरा सूट है पाँच मीटर सलवार के साथ। मैं आपको पूरा इसका जो है दिखाऊंगी लुक, लेकिन जो पहना हुआ लुक है वो आपको कुछ समय रुकना पड़ेगा क्योंकि ये जो ऑर्डर आया है ये राजस्थान से आया है और वहाँ जाएगा, पहुँचने में बनने में टाइम लगेगा। तो इसके लिए थोड़ा सा वेट कर लीजिएगा। और देखिए अब वाइट कलर से हम देंगे हाईलाइट और छोटे-छोटे से ये पार्ट्स, छोटी-छोटी बर्ड्स। तो ये बनाने के लिए कोई ख़ास इसमें टेक्निक नहीं है, बस सिंपली आपको ब्रश के स्ट्रोक से बनाना है और जो इनकी कनेक्टिंग है वो ब्राउन कलर से मैंने की है। अब जो फ्लावर्स हैं उनमें हमें रेगुलर जो है हमें आउटलाइन नहीं देनी है, फोल्डिंग इफ़ेक्ट तो देना ही है। जो हमें आउटलाइन देनी है वो टूटी फूटी देनी है, जो हमेशा मैं आप सभी को बोलती हूँ। और जो इनर पार्ट है ना वहाँ ब्राउन कलर की आपको आउटलाइन देनी है, जिससे एक एक पैटल अलग-अलग लगे और ये अलग-अलग लगेंगी तभी आपका फ्लावर है जो वो खूबसूरत लगेगा और एक के ऊपर एक पैटल ओवरलैपिंग में दिखाई देगी। और ये जो जो हमारे लीफ है ना, यहाँ पर कोई हमें ज़्यादा वेंस नहीं बनानी, सिर्फ एक एक सिंगल स्ट्रोक ही देना है सेंटर में और उसी तरह से हमें जो है ये वर्क करते जाना है। अब देखिए लीव्स में मैंने कहीं कहीं पिंक भी टच दिया है और ये मैं आपको सिखा चुकी हूँ जब मैंने उल्टा रोज़ बनाया था। ये लीफ और ये पिंक शेडिंग वाले लीफ है ना, ये मैं सब आपको बता चुकी हूँ। और बिल्कुल सिंपली इसमें जो है मैंने लीव्स बनाए हैं, कोई ख़ास मुश्किल नहीं है, राउंड ब्रश के साथ जो बनाते हैं वही है। और अब जो इसकी ये क्रिएशन है ये बस अपनी कंप्लीशन पे है। आप लोगों से बस यही गुजारिश है कि वीडियो को प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जल्दी जल्दी से मेरे भी सब्सक्राइबर बढ़ा दीजिए। मेरा भी दिल करता है मैं भी सेलिब्रेशन करूं, सेलिब्रेशन की वीडियो आप सभी के साथ शेयर करूं। आपका दिल नहीं करता? करता है ना? तो जल्दी जल्दी से वीडियो को बहुत सारा शेयर कीजिए, बहुत सारा प्यार दीजिए। मैं आप सभी के लिए इतना सोचती हूँ, अलग-अलग तरह के फैब्रिक्स पर अलग-अलग तरह की टेक्निक लेकर आती हूँ और हर टेक्निक बहुत इजी और यूनिक होती है, ये आप सब जानते हैं। तो मैं, मैं अगर आपके लिए इतना सोचती हूँ तो थोड़ा सा मेरे लिए भी सोचिए। और हाँ, जाने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, भूल गए ना आप, भूलिए मत, बिल्कुल भी मत भूलिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ प्लीज़ शेयर कीजिए। चैनल पर अगर आप भी नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ जो बेल आइकन है ना वो आप ही के लिए है ताकि नोटिफिकेशंस रेगुलरली मिलती रहे।
बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए नोटिफिकेशन रेगुलर पाने के लिए। और साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में बताइएगा ये कैसा लगा आपको वर्क, ये जो सूट है ये कैसा लगा। सो उल्टा रोज़ की वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं ना फ्रेंड्स, तो लेफ़्ट साइड में क्लिक कीजिएगा। और अगर और भी फैब्रिक।